अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, क्या हाल है आप सबके? मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप सब लोग कैसे हैं और अगर आपने मेरी कोई recipe ट्राई की तो मुझे उसका फ़ीडबैक प्लीज़ लाजमी दीजिएगा। आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार सा chane ki dal ghosht। इसके लिए मैंने ली है एक कप भर के chane ki dal। इसको मैं साफ़ करके बहुत अच्छी तरीके से वॉश करके और भिगो के रख दूँगी पंद्रह से बीस मिनट के लिए। ठीक है जी, इसके साथ मैंने लिया है आधा किलो के करीब गोश्त। ये मिक्स गोश्त है, इसमें रिवाज वाला और हड्डी वाला मिक्स है। आप चाहें तो पूरा रूखा गोश्त भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ मैंने लिया है कुकिंग पॉट। इसके अंदर मैंने डाला है आधा कप के करीब ऑयल, एक दरमियानी प्याज। जैसे ही प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज होगा, हाफ़ टी स्पून मैंने इसके अंदर ज़ीरा शामिल कर दिया। यहाँ जो है आप साबुत गरम मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन मैं नहीं करूँगी क्योंकि क्योंकि मैं आगे जाके इसके अंदर पिसा हुआ गरम मसाला शामिल करूँगी। जैसे ही ज़ीरा और प्याज अच्छी तरीके से कुक हो जाएगा तो मैं इसके अंदर गोश्त शामिल कर दूँगी। जैसे ही गोश्त का कलर थोड़ा सा चेंज होगा, वाइट कलर के ऊपर जो है हमारा गोश्त आ जाएगा, तो मैं इसके अंदर एक टेबल स्पून भर के अदरक और लहसुन का पेस्ट शामिल कर दूँगी। अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करने के बाद हम इसको मज़ीद एक से दो मिनट तक कुक करेंगे कि एक रॉ मीट की जो स्मेल होती है वो ख़त्म हो जाए। यहाँ एक मैंने क्लिप ऐड किया है कि मेरी दाल अच्छी तरीके से भीग चुकी थी तो मैंने इसको कुकिंग पॉट के अंदर डाल के कुक करना स्टार्ट कर दिया था। ठीक है जी, यहाँ जो है हमारा गोश्त जो है वो भी बहुत अच्छी तरीके से अदरक और लहसुन में भुन चुका है। इसके बाद अब हम इसके अंदर मसाले शामिल करेंगे। एक टेबल स्पून भर के मैंने इसके अंदर पिसा धनिया डाला था, पिसी लाल मिर्च एक टेबल स्पून भर के जो है नमक, हाफ़ टेबल स्पून के करीब हल्दी। पिसी लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही शामिल कीजिएगा, आप इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नमक आप इसमें एक टेबल स्पून ही शामिल कीजिएगा क्योंकि हमने दाल के अंदर नमक शामिल नहीं किया है। ठीक है जी, जब इसमें हमने तमाम तर मसाले शामिल कर दिए, इसके बाद हम इसमें एक से दो बार चमचा चलाएंगे कि ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। इसके बाद मैंने इसके अंदर एक गिलास के करीब जो है पानी शामिल किया था जिसके अंदर हमारा गोश्त जो है वो गल जाए। इसके बाद आपने हल्की आंच पर ढक के इसको छोड़ देना है जब तक आपका गोश्त गल जाए। जब इस टाइम पे मैंने देखा था तो पानी अच्छे खासा जो है वो ड्राई हो चुका था और मेरी दाल जो थी वो भी तकरीबन जो है 95% कुक हो गई थी और गोश्त भी 95% कुक हो गया था। तो मैंने दोनों चीज़ों की आंच जो है वो तेज़ कर दी थी ताकि जब तक इनका पानी ड्राई होगा तो ये दोनों चीज़ें अच्छी तरीके से गल जाएंगी। यहाँ जो है गोश्त जो है प्रॉपर गल चुका था और भुनाई की तरफ आ चुका था। आपने अपने गोश्त को इतना भूनना है कि इसमें ऑयल जो है वो इस तरीके से ऊपर आ जाए। ठीक है जी, इस तरीके से ऊपर आ गया आपका ऑयल, तो यानी आपने गोश्त को अपने बहुत अच्छी तरीके से भून लिया। अब आप इसके अंदर दाल शामिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ मैंने यहाँ जो है वाइट राइस जो थे वो बॉईल किए थे chane ki dal ghosht के साथ। अगर आपने अभी तक ट्राई नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत मज़े के लगते हैं chane ki dal ghosht के साथ। यहाँ दाल का पानी जो था वो भी खुश्क हो चुका था। दाल तमाम मैंने घोट के जो है वो गोश्त के अंदर शामिल कर दी थी।
इसके साथ साथ जो है मैं इसको पाँच मिनट तक तेज़ आंच पे पकाऊंगी। यहाँ आप जो है अपने हिसाब से देख लीजिएगा कि आपको Chane ki dal ghosht में कितना पानी रखना है। मैं बहुत ज़्यादा इसको पतला नहीं रखती। इसके साथ जो है मैंने हाफ़ टी स्पून के करीब इसमें पिसा हुआ गरम मसाला शामिल किया है। इसमें एक टीस्पून होगा, लेकिन आधा टीस्पून हम आगे जाके शामिल करेंगे। इसके बाद मैंने इसमें डाली थी हरी मिर्चें तीन से चार। आप चाहें तो हरी मिर्चों में अचार गोश्त का जो मसाला होता है वो भर के शामिल कर सकते हैं, उससे भी बहुत मज़े की हरी मिर्चें हो जाएंगी। यहाँ जो है मैंने शामिल कर दिया था इसके अंदर पुदीना। अब पाँच मिनट तक जो है मैं इसको पकाऊंगी कि जो है ये सब तमाम चीज़ें अच्छी तरीके से जो हमने हरी मिर्चें डाली हैं और पुदीने की खुशबू जो है वो तमाम हमारे मसाले में शामिल हो जाए। यहाँ जो है मैंने भगार की तैयारी जो है वो शुरू कर दी है। यहाँ मैंने एक फ्राई पैन लिया है, इसके अंदर मैंने दो टेबल स्पून भर के डाला है घी। और घी डालने के बाद मैं जो हूँ जब जैसे ही मेरा घी मेल्ट हो जाएगा तो मैंने इसके अंदर एक छोटी सी प्याज डाल दी है। आप चाहें तो ऑयल का भगार भी लगा सकते हैं, ऑलिव ऑयल का भी लगा सकते हैं, जो आपको पसंद हो, जो आपके पास अवेलेबल हो। ठीक है जी, यहाँ जो है मेरी प्याज ब्राउन की तरफ आ गई है। तो जो मेरा हाफ़ टी स्पून बचा हुआ जो था गरम मसाला जो था वो मैंने चूल्हा बंद करने के बाद वो इसमें शामिल कर दिया है। लेकिन जब आप गरम मसाला शामिल करते हैं तो फिर इस टाइम पे इसमें चमचा नहीं चलाइएगा। यहाँ जो है मेरी प्याज जो है तकरीबन ब्राउन हो गई है। मैं इसको लेकिन बिल्कुल डार्क ब्राउन करूँगी इस तरीके से। इस टाइम पे जो है वो मैंने इसके अंदर भगार शामिल कर दिया था। तमाम प्याज जो है वो मैंने इसके अंदर शामिल कर दी थी। भगार आप जब भी लगाइएगा जब आपको सर्व करना हो, वरना प्याज अपना कलर छोड़ देगी। ठीक है जी, ये था फाइनल लुक मेरी डिश का। मेरी डिश जो है Chane ki dal ghosht वो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे फ़ीडबैक दीजिएगा। मेरी वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। मुझे और मेरी फैमिली को रखिएगा अपनी दुआओं में याद। इंशाल्लाह फिर आऊँगी एक और नई recipe के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।